Hello Everyone, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Online GKGS Classes में आज की यह Class जो है Class 12 इंगलीज के Poetry Section का Chapter No.6 जिसका नाम है The Soldier, जिसके राइटर है Rupert Brooke आप अपनी भासा में इसके Hindi अर्थ को समझेंगे जिससे नहीं इसके Objective रटने क्या हो सकता होगी और नाहीं इसके Subjective रटने क्या हो सकता होगी तो चलिए, सुरू करते हैं तो किसी भी Chapter को पढ़ने से पहले हम लोग सबसे पहले Writer के बारे में पढ़ते हैं क्यों पढ़ते हैं? तो Writer से Related Objective जो है ज़्यादातर पूछ लिए जाते हैं इसलिए पढ़ते हैं तो देखे तनी Writer के बारे में हम आपको बता देते हैं तो आप Chapter का नाम अल्रेडी जानते हैं जिसका नाम है The Soldier और Writer Rupert Broke सबसे पहला प्रस्ण आपसे पूछता है The Soldier जो है कैसा पोयम है? तो आप याद रखिएगा इपहल का बाद तो War Sonnet है ठीक है? War Sonnet अब कहेंगे सर, Sonnet का मतलब का होता है? जब कोई पोयम चवद लाइन में लिखा जाता है चवद लाइन में और पहिला जो है 8 लाइन और दूसर का जो है 6 लाइन में तब उसे हम लोग कहते हैं उस poem को sonet कहते हैं याद रखिएगा तो आप से पुछेगा The soldier का है The soldier जो है War sonet है और दूसरा प्रसने कि Rupert Brooke जो है कैसे poet के रूप में famous हुए तो Rupert Brooke को जो है War poet कहा जाता है क्यों कहा जाता है तो यूद्ध से संबंदित इन्होंने बहुत सारी कभिताएं लिखी है अपने देश के सैनिकों को मोटिवेट करने के लिए इसलिए इन्हें war मिन्स यूद्ध है और poet मिन्स कभी तो war poet कहा जाता है यूद्ध के कभी कहा जाता है अब प्रसना आप से पूछता है कि Rupert Brooke का जो है जनम कभ हुआ तो आप याद रखेंगे 3 अगस्त 1887 को जो है रगभी कहा यूके में हुआ था यूके के करा कहल जाता है तो आप अल्रेडी जानते है United Kingdom जो है अमेरिका को कहल जाता है ठीक है तब war न जो है 3 अगस्त 1887 को रगभी यूके में हुआ था अब जो है did means इनका मृत्यु कभ हुआ तब अमृत्यु जो है 23 अपरेल 1915 में हुआ था कभ हुआ 23 अपरेल 1915 में और सेटेसेमिया सेटेसेमिया नाम के वो बेमारी होता है जिसमें बलोड बलोड के कारण जो है ब्लड सर्कूलेशन जो है रूख जाता है सेप्टी सेमिया के कारण तब सेप्टी सेमिया के कारण जो है इनका मृत्ती हुआ और कब हुआ था 23 अप्रेल 1915 में याद रखेगा जनम कब हुआ 3 अगस्त 1887 को अब जो है next एको कभी थें जिनका नाम था W.B.Eats से W.B.Eats जो है इन रूपट ब्रूक को जो है जानते है का कहे थें handsome young man in England England में सबसे जादा जो है handsome जो है जावान विक्ती कौन है तो रूपट ब्रूक है कौन कहे थें तो W.B.Eats कहे थें इबात याद रखेगा आद सोलजर जो कभीता लिखा गया है पोयम लिखा गया है वो जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हो रहा था प्रथम 20 यूद हो रहा था तो इंगलैंड के सैनिको को मोटिवेट करने के लिए जो है रूपर्ट ब्रूक ने जो है एक कभीता लिखी जिसका नाम रखा दस सोलजर और ये जो है काफी जादा अच्छी रही इनके अनुसार ठीक है तो आप इसी कभीता को आप परहेंगे और जितने भी राइटर से रिलेटेड अब्जेक्टिब पूछे जाने वाले थें वो यहीं से ही पूछे जाएंगे याद रखेगा एक एक पॉइंट ठीक है अब जो है आप इनकभीताओं को पढ़ेंगे और आप अपनी भासा में पढ़ेंगे इस बात की गैरांटी है चले यहां से हम लुक सुरू करते हैं लिखल है If I should die, think only this of me यदी मैं मर जाऊं तो सिर्फ मेरे बारे में इतना ही सोचना एकर हिंदी है यदी मैं मर जाऊं तो मेरे बारे में बस इतना ही सोचना That's there's some corner of a foreign field कि जिस बिदेशी फिल्ड में, यानि कि बिदेशी जमीन पे, बिदेशी जमीन के किसी कोना में मैं मरूंगा, वो कोना जो है, that is for ever England, वो कोना जो है हमेशा के लिए England का हो जाएगा, आये फिर से समझते हैं सर, लिखल है, if I should die, think only this of me, यदी मैं मर जाऊं, तो मेरे बारे में इतना ही सोचना, कौन कह रहा है, ये जो है, motivate करने के लिए, Rupert Brooke, जो है, soldier के बारे में लिखे हैं, और soldier से कह रहे हैं, कि आपको कुछो जादा नहीं सोचना है, और एक soldier के रूप में ही जो है, बता रहे हैं, मान के चलिए, आप एक soldier है, cynic है, ता आप जो ह तो मेरे बारे में बस इतना ही सोचना, that's there's some corner of a foreign field, कि बिदेशी जमी के, जिस कोने में मैं मरूंगा, that's is for ever England, वह कोना जो है, हमेशा के लिए, किसका हो जाएगा, England का हो जाएगा, अब क्यूं होगा, आगे पढ़िए, अब देखे, इसका हिंदी का है, there's shall be that rich earth, और जिस धर्ती पे मैं मरूंगा, वह धर्ती जो है, कीमत उसके बढ़ जाएगी, there's shall be in that rich earth, a richer dust concilade, कह रहा है कि जिस धर्ती पे जो है, मुझे दफनाया जाएगा, concilade means दफनाना, ठीक है, जिस धर्ती पे मुझे दफनाया जाएगा, वो धर्ती जो है, उसकी कीमत बढ़ जाएगी, फेर से आप समझे, यदी मैं मर जाऊं, तो मेरे बारे में इतना ही सोचना, कि बिदेशी जमी के जिस कोने में मैं मरूंगा, वह कोना हमेशा के लिए इंगलैंड का हो जाएगा, और मेरी जो डेट बोडी है, जहां पड़ भी दफनाया जाएगा, उस धर्ती का कीमत जो है, बढ़ जाएगा, आएए, a dust whom England bore, एक मैं जो हूँ एक धूल का कन हूँ, मैं एक धूल हूँ, a dust मेंस मैं एक धूल हूँ, whom England bore, जिसे England ने जनम दिया, bore मेंस जनम दिया, England ने आकार दिया, England ने जो है, जाग रुखता उसमें हम में दी, gave, once her flower to love, England ने मुझे प्यार करने के लिए एक फूल दिया, her way to Rome, England ने मुझे चलने के लिए अपनी रास्ते दिये, a body of England's breathing a English air, और England ने मुझे सरीर दिया, और England ने मुझे सांस लेने के लिए हवाएं दी, was it by the river, England ने अपनी नदियों से हमें जो है, धोया, blessed by son of home, और England के सूरे ने हमें जो है, आसिरबाद दिया, यहाँ पे जो है, लेखक का कहना चाहता है, अब हम आपको पूरी जो है, तनिमानी भासा में आपको समझाते हैं, देखे कई से, एक सैनिक को जो है, motivate करते हुए, Rupert Brooke लिख रहे हैं, कि यदि आप मर जाएं, ठीक है, सैनिक को कह रहा है, और सैनिक से ही समझेता है, वो सैनिक के अपने बन के हूँ कह रहा है, कि यदि मैं मर जाऊं, तो मेरे बारे में सिर्फ इतना ही सोचना, कि जिस बिदेशी जमी पे, बिदेशी जमी के जिस कोने में मैं मरूंगा, वह कोना हमेशा के लिए England का हो जाएगा, और जहां पे हमारी dead body जो है, दफनाई जाएगी, वह जो है, उस धर्ती का कीमत जो है, और बर जाएगा, काहे उसका धर्ती का कीमत बढ़ जाएगा, और चाहे काहे England का उधर्ती हो जाएगा, तो मेरा जो सरीर का कन है, वो किस ने जनम दिया, इंग्लैंड ने जनम दिया सरीर की आकरिती किस ने बनाई इंग्लैंड ने बनाई सरीर को जागरुक किस ने किया इंग्लैंड ने किया सरीर को प्यार करने के लिए एक फूल किस ने दिया इंग्लैंड ने दिया सरीर को चलने के लिए जो है इंग्लेंड की नदिया नहलवाई और सरीर को जो है आसिरबाद किस ने दिया तो इंग्लेंड के सूरे ने दिया जब इतना कुछ इंग्लेंड ने किया तो मैं जहां पर भी मरूंगा उधरती जो है इंग्लेंड की ही हो जाएगी यह बात कौन कह रहा है सैनिक कह रहा है ठीक है अब जो है अब आगे पढ़ेंगे आप एंड फिंक डिस होट all evil shade away और सोचना विचारना यह जो मेरा दिल है उसमें जितनी भी बुराईयां है वो सभी जो है धुल गई अपनी जनता से जो है सैनिक कह रहा है का कह रहा है कि जब मैं मर जाऊंगा तो तुम सोचना या विचार करना जो मेरे दिल के अंदर जो भी बुराईयां है वो सभी जो है खतम हो गई, धूल गई A pulse in the internal mind no less gives somewhere back the thoughts by England given का कह रहा है यहां पे सूचिए मेरे अंदर जो सास्वत मन है जो सैनिक कह रहा है कि मेरे अंदर जो सास्वत मन है यानि कि मरता तो body है मन तो जिन्दा ही रहता है तो सैनिक मरने के बाद कह रहा है कि मेरे अंदर का जो सास्वत मन है वो तो कभी नहीं मरा है वो तो अभी जिन्दा है और England से जो हमें बिचार मिला है, जो हमें thoughts मिला है, वो हमेशा जो है मेरे अंदर जिन्दा रहेगा, ठीक है, जो सैनिक करा है कि मेरे अंदर का जो सास्वत मन है, वो तो कभी खतम नहीं होगा, और England से जो भी हमें जो भी बिचार मिला है, वो बिचार जो है, हमारे अंदर जिन रहेगा, Her sights and sound dreams happy as her day, और यहां की जो द्रिश से हमने देखी है, इंगलेंड के जो द्रिश से हमने देखी है, इंगलेंड में जो हमने आवाजी सुनी है, इंगलेंड के हर एक दिन में हमने जो खुसी की सपने देखे थें, इंगलेंड में जो रहते हुए सैनिक हर एक दिन जो खुशी के सपने देखते थे वहाँ की आवाजे सुनते थे, वहाँ के द्रिस जो देखते थे और दोस्तों से जो उन्होंने हसना सीखा है वो सभी जो है मरने के बाद भी सैनिक जो है याद रखेंगे, कहाँ पे स्वर्ग में जाने के बाद भी, and gentleness, और मानौता होगी, जहाँ पे मैं मर जाऊंगा, और स्वर्ग में जाऊंगा वहाँ पे मानौता होगी in hearts and peace और वहाँ पे दिलों में सांती होगी, under and English heaven, जहाँ पे England का स्वर्ग होगा, यहाँ पे का कह रहा है, e-line का मतलब समझे, कह रहा है लिखक, कि England के स्वर्ग में मैं जहाँ पर रहूंगा वहाँ पे दिलों में सांती होगी, वहाँ पे मानौता होगी, ठिक है, मरने के बाद, का है मानौता होगी, तो हमने जो दोस्तों से हसना सीखा है जो हम रोज हसी खुसी सपना देखते थें जो England की हम आवाजे सुनते थें, जो हम यहाँ के द्रिस से देखते थें, वो सभी हम लोग याद कर करके और England की जो स्वर्ग में हम लोग जाएंगे, वहाँ पे हसी खुसी से जीवन अपना हम बिताएंगे, यही कह रहा है अब इपूरा के हम निचोड आपको दें, तो यहाँ पे जो है लेखका कहना चाहता है तो कहना चाहता है कि जब मैं मर जाओं, तो सोचना कि मेरे अंदर का जो बुराई है वो खतम हो गया है लेकिन मेरे अंदर का भी जो मन है मेरे अंदर का जो सास्वत मन है वो अभी भी जिन्दा है वो नोलेस, मतलब कि खतम नहीं हुआ है और इंगलैंड से जो भी हमें सीख मिली है जो सोच विचार मिला है वो अभी भी मेरे अंदर जिन्दा है और जो हमने इंगलैंड से आवाजे सुनी है जो द्रिस से देखी है जो सपने देखे हैं इंगलैंड में रह करके जो हमने दोस्तों से हसना सीखा है जो मानवता सीखा है जो सांती सीखे हैं वो स्वर्ग में जान कि आप मर भी जाते हैं तो आप स्वर्ग में जाएंगे तो इस सब बाते जो हैं आपको याद आएगी यही जो है मोटिवेट करते हैं कब फर्स्ट वर्ल्लड वार के समय अब जो है आप बताईए कि काई कभीता आपको समझ में नहीं आई कितना आसान था और अब जो है आप कहेंगे कि इसके objective subjective तो इसके objective subjective के लिए जो है आपको जो है अपना application एक download करना होगा जिसका नाम है SGS Classes Play Store से जो है आप इस application को download कर सकते हैं ठिक है यहां से आपको इसके objective subjective और इसके video lectures जो है आपको मिल जाएंगे बाकी आप ये video देखें हैं अच्छा लगा है तो इस अपने दोस्तों में share करें और video देखें हैं उसके लिए धन्यवाद